नमस्कार and I welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ दुनिया में आज के समय France अकेला यूरोपीय, एक्चुअली मुझे कहना चाहिए अकेला पश्चिमी देश है जो ओपनली, जहां पे उनका सरकारी मीडिया ओपनली कहता है कि kashmir में स्थिति संभल रही है। ये मैं आपको बता दूं बहुत ही बड़ा सपोर्ट है France का टू इंडिया। आपको याद होगा आज से कुछ दिन पहले भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने एक बुक लॉन्च के दौरान एक इंडिकेशन इन्होंने ये दी थी कि जिस तरीके से रामायण में लक्ष्मण जी का रोल था ना राम जी के लिए, वैसे ही इंडिया के लिए आज के समय France का रोल है। जो सपोर्ट हमको मिल रहा है ना France से, उससे कैटेगोरिकली हम कह सकते हैं कि France is India's best friend. और यहाँ पे आप देख पाओगे इससे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि ले फिगारो, ले फिगारो एक बहुत बड़ा नाम है France की न्यूज़पेपर इंडस्ट्री में, ना सिर्फ France की न्यूज़पेपर इंडस्ट्री में, पूरे यूरोप में, इवन कनाडा में भी, जहां पर फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी है वहां पर इसको पढ़ा जाता है। तो ले फिगारो ने रिसेंटली इस बात को हाईलाइट किया है कि kashmir में सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी, स्थिरता, टूरिज्म, ये सब रिसर्च कर रही है। एक बहुत ज़्यादा अच्छी इमेज इन्होंने प्रेजेंट करी है kashmir की दुनिया के सामने। और ले फिगारो ये मत समझ लेना कि कोई प्राइवेट न्यूज़पेपर है, नहीं, ले फिगारो बिलोंग करता है France की सरकार को। तो ज़्यादातर जो यहाँ पर लेख पब्लिश होते हैं उसमें कहीं ना कहीं फ्रेंच गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस आपको देखने को मिलेगा। तो फ्रेंच गवर्नमेंट के अंडर जो अखबार आता है वो ओपनली जब ये कहे ना कि kashmir में सिक्योरिटी स्टेबिलिटी इंप्रूव हो रही है, टूरिज्म वहाँ पे अच्छा है, ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा मैसेज सेंड करेगा पूरी दुनिया को। और पॉसिबिलिटी है कि international tourist in the future Kashmir में और ज़्यादा आएँ। और यहीं पे आपको एक बड़ा फर्क दिखेगा फ्रेंच मीडिया और अमेरिकन मीडिया में। एक्चुअली अमेरिकन मीडिया ही नहीं, अमेरिका में ना इवन जो इनके प्रेसिडेंट्स रहे हैं, जो इनकी ब्यूरोक्रेसी है, भारत को लेकर कई मामलों में इनका जो व्यू पॉइंट है ये कई दशकों पुराना है। मुझे आज भी याद है 2019-20 का टाइम था, एक्चुअली 2020 का टाइम था, डोनाल्ड ट्रंप से इमरान खान मिले। उस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान। ट्रंप ने बिना किसी रीज़न के ना ये बोलना स्टार्ट कर दिया इमरान खान के सामने कि kashmir एक बहुत ज़्यादा सुंदर पार्ट है दुनिया का, मगर अब kashmir में सिर्फ बॉम्ब्स हैं। नाउ ट्रंप देखिए थोड़े मुंहफट टाइप के इंसान हैं, इनकी स्टेटमेंट्स को काफ़ी बार लिटरली कोई लेता नहीं है। हम थोड़ा सा मान के चलते हैं कि ट्रंप है तो उन्होंने थोड़ा सा ऐसे ही बड़ा चढ़ा के कह दिया होगा, बट इससे ना हमको एक इंसाइट मिलती है कि ट्रंप को इंटेलिजेंस ब्रीफिंग क्या मिलती होगी, जो अमेरिकन मीडिया है ये बार बार ट्रंप को क्या बताता होगा kashmir के बारे में। और आज के समय भी आप देख लो, किसी भी अमेरिकन न्यूज़ आउटलेट लेना ये नहीं सोचा कि चलिए kashmir के बारे में कुछ अच्छा लिखे, kashmir में टूरिज्म इंप्रूव हो रहा है, टेररिज्म धीरे धीरे वहाँ पर कम हो रहा है, चलिए kashmir के बारे में अच्छा लिखते हैं, इंडिया हमारा एक इंपॉर्टेंट पार्टनर है, क्वाड कंट्री है, हमारे पास यूएसए के पास अगर आप देखो बहुत ज़्यादा बड़ी सॉफ्ट पावर है इंटरनेशनल मीडिया की। वर्ल्ड मीडिया काफ़ी बार अमेरिकन मीडिया को देखता है कि वॉशिंगटन पोस्ट क्या कह रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स क्या कह रहा है, तो अमेरिकन मीडिया ने कभी ऐसा पब्लिश नहीं किया, मगर france के मीडिया हाउसेज ने अब इस बात को प्रमोट करना स्टार्ट कर दिया है कि kashmir में वापस टूरिज्म लौट रहा है। और इन स्टेटमेंट से होगा क्या कि डेफिनेटली बहुत सारे French tourist in the future Kashmir में आपको मिलेंगे। और अगर हम नंबर्स को देखें तो पिछले एक साल में एक्चुअली 2023 में एक अनप्रेसिडेंटेड बूम आया है kashmir के टूरिज्म नंबर्स में। मतलब इतने लोग kashmir में कई सालों से नहीं आए, प्राइमरली फॉरेन टूरिस्ट्स, क्योंकि देखिए विदेशी टूरिस्ट जब आते हैं ना तब अपने आप स्पेंडिंग उनकी ज़रा होती है, क्योंकि फॉरेन टूरिस्ट होते हैं उनके पास परचेजिंग पावर ज़्यादा होती है, वो ज़रा खर्चते हैं, इकोनॉमी में ज़रा कंट्रीब्यूट करते हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे kashmir के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं उन्होंने कैटेगोरिकली ये बात बताई थी कि foreign tourist arrival in Jammu Kashmir has increased by 350%। इस नंबर की उम्मीद मुझे भी नहीं थी कि 350% का जंप देखने को मिलेगा आफ्टर द जी ट्वेंटी मीटिंग। आपको पता होगा 2023 का जो जी ट्वेंटी समिट है ये भारत ने किया था होस्ट नई दिल्ली में, मगर इसकी जो मीटिंग्स हैं ये ऑल ओवर इंडिया हुई थी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग जी ट्वेंटी समिट के दौरान हुई थी kashmir में, जिसको चाइना समेत कुछ और कंट्रीज ने बॉयकॉट किया था, but overall the meeting was a huge success. इसकी जो इमेजेस हैं पूरी दुनिया के मीडिया ने कवर करी थी। और देखो मैं आपको यही बता दूं, kashmir एक जगह का नाम है, ये दुनिया में हर ऑलमोस्ट हर कोई जानता है, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, डिस्प्यूट की वजह से kashmir फेमस बहुत है। अब क्या है कि जैसे जैसे लोगों को पता लगेगा कि kashmir जो एक टाइम पे हुआ करता था, सिचुएशन यहाँ पे एक टाइम पे काफ़ी ख़राब हुआ करती थी, अब सिचुएशन नॉर्मलाइज हो रही है और यहाँ पे आप टूरिज्म करने के लिए आ सकते हैं। मैं आपको बता दूं हज़ारों लाखों लोग kashmir को विजिट करना चाहेंगे, क्योंकि इट इज़ अ ब्रांड, मतलब लोग जानते हैं kashmir के बारे में और kashmir की जो ब्यूटी है उसके बारे में भी ओवर द इयर्स लिटरेचर में बहुत कुछ लिखा हुआ है। तो ये जो स्टेटमेंट है ना, ये इन द फ्यूचर आपको लगातार सुनने में मिलेगी और मोस्ट प्रॉब्ली जो ये जंप है ये साढ़े तीन सौ परसेंट से भी काफ़ी बढ़कर पाँच सौ छः सौ परसेंट हो सकता है अगर इसी तरीके से ट्रेजेक्ट्री आगे बढ़ती है इंटरनेशनल टूरिस्ट अराइवल्स की। और यहाँ पे मुझको ये भी ऐड करना पड़ेगा कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ france का जो सरकारी न्यूज़ आउटलेट है यही kashmir के टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है। आप अगर kashmir के जो प्रोडक्ट्स देखो, kashmir की एक बहुत ही फेमस एक्सपोर्ट है इनकी पश्मीना शॉल्स। france के बहुत सारे एग्जीबिशंस में ना पश्मीना शॉल्स को काफ़ी बार शोकेस किया जाता है। एक्चुअली पूरे यूरोप में ना सेवनटीन सेंचुरी में france की एक एम्प्रेस थी जोसेफिन, उन्होंने पश्मीना शॉल्स को काफ़ी फेमस कर दिया था। और बाय द वे जो ये फ्रेंच एम्प्रेस है जोसेफिन, ये नेपोलियन की पत्नी थी। जी हाँ, नेपोलियन की पत्नी एक बहुत ही बड़ी फैन थी पश्मीना शॉल्स की। तो आज के समय ना 2000 आप कह लीजिए 2022-23 के बाद से हमने देखा है कि बहुत सारे kashmir के जो प्रोडक्ट्स हैं इन्हें france में काफ़ी बार एग्जीबिशन के दौरान और तरीके से भी ज़्यादा पॉपुलराइज करने की कोशिश की जा रही है। और देखो इवेंचुअली हमारा टारगेट यही है, कि वेस्टर्न मीडिया में भी ना, प्राइमरली मैं कहूँगा अमेरिकन मीडिया में, क्योंकि अमेरिका का ओवरऑल इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है वर्ल्ड मीडिया पे, इवेंचुअली हम लोग ये चाहेंगे कि kashmir की जो एक इमेज बन गई थी जो पाकिस्तान स्टेट टेररिज्म की वजह से, ये इमेज दुनिया भुला करना एक स्टेबल प्रॉस्परस kashmir की तरफ देखे जो एक टूरिज्म हॉटस्पॉट है, ना सिर्फ इंडियंस के लिए बल्कि इंटरनेशनल टूरिस्ट के लिए भी। और इसमें मैं कहूँगा france भारत का एक कीमती, जी हाँ कीमती यहाँ पे मैं वर्ड यूज़ करूँगा, कीमती पार्टनर होने वाला है। और france का ओवरऑल जो यहाँ पे योगदान है ये भी बहुत बड़ा होगा। मैं तो खैर देख रहा हूँ कि जब इमैनुअल मैक्रों इंडिया में आएंगे for the Republic Day parade, उस वक्त किस तरीके से इनका वेलकम किया जाता है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पैक्ट साइन किए जाते हैं। This month will be very interesting for India France relations. और Unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय, ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट discount. तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर कोर्स ओपन करके you can use the code PD10 और आपको discount मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.